तो हलो गाइस आज हमारे पास है टाटा साफारी एक्जेट प्लस जो इसका टॉप मॉडल है तो आज हम इसके बारे में डेटील में रिव्यू करेंगे कि इस पर आपको क्या कुछ फिचर्स मिल जाते हैं तो चलेगा इस फीडियो को शुरू कर लेते हैं तो मैं आपको की दिखाना चाहता हूं तो इस पर आपको यहां पर मिलता हां जहां पर आपको लौक उलायाथ करने का बटन है वह आपको यहां पर मिल जाती हैं और पूरा सामने का लूक आपने से ले लीजिए सफारी पे आपको हैर्या से थे ठोड़ा अलग करना होगा तो इसलिक क्या करते हैं यहां पे क्रोम लेंग्ट आपको इस वाले सफारी पे मिल जाता है अगर तायर साइस की बात करें तो यहां पर आपको 18 इंच की डायमंड कट एलाव भी देखने को मिलता है जहां सामने की तरफ आपको डिस्क ब्रेक और पीछे भी आपको यहां पर डिस्क ब्रेक का ओप्शन आपको यहां जाता है तो ऐसा कुछ है इसका पूरा साइट का लुक अगर मैं इसका बैक प्रोफाइल की बात करूँ तो फिर भी आपको नहीं से देख सकते हो यहां पर अपको डियर वाइपर डिफॉगर हाइंस टॉप लैम वासर जीचे फीचर आपको यहां यहां पर ऐसा कुछ करके इसका दिजाइन के को मिल जाता है और शाग फिनिश पर口 of íच क्रूम फिनिश सफारी लिखा हुआ है साफूरी पूरा बाहर अजम्मारी आपको कुछ बाघ्रा में दूसरी सैच से भी आपको दिखाने के कोशिश करता हूं तो यहां से आप लोग देख सकते हो और यहां से वरेंगे फ्यूल टेल लेम की बात करें तो यहां पर आपको यहां पर देखने को मिल जाता है और आपको इस वाले सपारी पे आटो फोल्डेबल ओवर्वे मिलता है जो कि आपको लोग या अनलोग करने पर फोल्ड या नफोल होते हैं और बोच साइड ड्राइवर एन पैसेंजर साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाता है तो बाहर से तो बहुत बात है अब अंदर से बात करते हैं कि इस पर आपको कैसा कुछ फिटर्स देखने को मिलता है तो पहले हम गारे का अनलोग कर ले आपको पावर विंडर कंट्रोल ये डॉर ओपनर और यहां पर आपको ट्विटर की प्लेस में मिल जाएगी नीचे की तरफ आपको श्पीकर बॉटल होल्डर मेंगान स्पेस और यहां पर भी आपको थोड़ी बहुत स्पेस आपको देखने को मिल जाता है सीट की बात करें की बात करकें फिप्टी फिप्टी स्प्लीट सीट की मिल जाता है जो की पीछे भी आपको अध्यस्टेबल ने को मिल जाता है तो मेरा हाइट है 5нул 11 इंच तो इसका आपको दिखा देता हूँ क्यूंस आय उलावे जाता है तो यहां पर थडर्ड नोiniz तरी तेसे मिल में कर दिया उसके बाद अगर में यहां पर बैशता हूं तो हाँ आपको सेग्मेंट में सबसे ज्यादा स्पेस थार्ड रोर सीट पर सफारी में ही मिलता है तो यहां पर देख सकते हो मुश्किल से मेरा हाथ यहां पर जा रहा है और अंदर ठाय सपोर्ट की बात आप भूल यहां पर आपको एसी के कंट्रोलर भी आपको रियर थर्ड रो सीट पर आपको दिया गया है तो अब आते हैं इसकी सेकेंड रो सीट की तरफ तो यहां पर आपको दो केप्टेन सीट डेखने को मिलता है जहां पर आपको एनफ स्पेस आपको देखने को मिल जाता है और ठा तो द्राइवर साइट डूर की बात करें तो यहां पर आपको डूर का लुक ऐसा मिलता है जहां पर आपको पार विंडर कंट्रोल ग्रैव एंडल और यहां पर ट्विटर नहीं मिलता नीचे आपको स्पीकर बॉटल होल्डर और यहां पर आपको अंब्रेला रखने की सकते हो तो फीचर्स की बाते हम ड्राइवर साइट सीट पर जाके बताते हैं आपको तो चलिए तो पहले हम कर लेते हैं गारी को आउन क्यूंकि यहां पर बहुत ही ज्यादा गर्मी है तो गारी ओन हो चुकी है तो ऐसा कुछ करके आपको जो है एनिमेशन आपको देखने को मिल जाता है पहले एसी को तरब परहा लेते हैं जो कि बहुत गर्मी होगे रखा है तो आपको आगर मैं इंस्ट्रुमेंट कॉन्सोल की बात करूँ इंस्ट्रुमेंट काउन सोल की बात करें तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ करके इसके इंस्ट्रुमेंट कॉन्सोल देखने को मिलता है जहाँ पर इस तरब आपको टैकोमीटर यहाँ पे सारे हेलाप कंट्रोल और यह है इसका एसरी वेंट और यहासे ही आपको जो है वह उल्वेरियं को आप फ॓ल अन्फौल कर सकते हो आप लोग यहां से यह वाज्ड़िंवेंज्थ सपको आपको ऑपन रखेवर्फ लगा मिलता है, यहाँ पे आपको, अपको और यहह इसका, अज Алओंक का, टान्समिशन मान वह भी अवहलेबल है, और यहाँ पे आपको तीन और सब्सक्राण, सले कंट्रोल भी आपको इस वाले जाता हें, पधाइस पता हें, रहाँ पर हैं Flower transmission , मिल जाता है और यहां पर भी आपको थोड़ी बहुत स्पेस आपको देखने को मिल जाता है तो पुरा डेश्बोर्ट का जो लुग है वह आप लोग यहां से एक बार ले लीजिए और उपर यह है इसका IRVM जो की आटोमेटिक है अगर संसेट की बात करें तो यहां पर आपक के लिए एजस्टेबल आपको सीट से देखने को मिलता है और यहां पर आपको एक अच्छी बात और यह है कि आपको संरूफ भी देखने को मिलता है जो कि अभी मैं आपको खोल के दिखाता हूं तो पहले जो है इसका हम लोग शेड ओपन करते हैं तो यह देख सकते हो एक बहुत ही बड़ा आपको पैनेरोमिक संरूफ आपको सफारी में देखने को मिल जाता है और इसके बाद अब मैं इसका जो है उपर का यह ओपन कर देता हूं तो आप लोग देख सकते हो कि एक बहुत ही एरिया जो है एक कवर कर देता है आप लोग देख सकते हो बहुत ही अ यहाँ पर ला देता हूँ तो संद्रूफ भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया तो ओवरल जो है टाटा सफारी एक्जेट प्लस फेरियन डिखने में कैसा है उसके आपको क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं तो उसके बारे में आपको जरू से पता चल गया होगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद रहे तो वीडियो को लाइक जरू कर देना और ऐसे वीडियो से अगर आपको और देखने हैं तो हमारे चलना को जरू से सब्सक्राइब भी कर देना तो चले मिलते हैं नेक्स वीडियो पर